मास्कार, आज हम 18 मी कडी में हैं, बहुत पहले से हम प्रयास करते आ रहे हैं दिज्जासा को जगाने का, जिज्जासा जगाना किसलिए हैं? कि हमें ये जानना है कि भारत को विश्वगुरू क्यों कहते थे और भारत को विश्वगुरू सिध्ध करने के लिए हम कोई भी पहलू को छोड़ नहीं सकते हैं जैसे हम पिछले कुछ कड़ियों में हम बात कर रहे थे तीस लाख वर्ष पहले यदि प्राणी पैदा हो गया तीन लाख वर्ष पहले यदि इनसान पैदा हो गया तो अब तक हम इस इतिहास को ठटोलने में सफल क्यों नहीं हो रहे हैं यदि आपको कोई शिलाज मिलता है अर्धात कोई पुरानी वस्तू मिलती है या हड़ी मिलता है या कोई अवसेश मिलता है तो हम कार्बन डेटिंग से पता कर लेते हैं कि पचास हजार वर्ष पुराना है या एक लाख वर्ष पुराना है आज विज्ञान इतना भी आसार दे दिया उसके बावजूद क्या हमें कोई पुरानी वस्तों नहीं मिल रही है तो बात ऐसे भी नहीं है हम बहुत जगह के तथ्यों को एक जगह हमें पिरो नहीं रहे हैं अर्धात एक सूत्र में हमें पिरो ना है और उन सब को एक दृष्टी से देखना है और उन सब के बीच में हमें ये कही बिंदू रखना है तो आज की बात है कि 30 लाख वर्ष पहले जब प्रानी पैदा हुआ तो 3 लाख वर्षे पहले ही मानो क्यों क्या जैसे डार्विन महोदय का जो क्रमिक विकास का सिध्धानत है एवल्यूशन थीरी जो 19 सदी के पैदा हुए एक शास्त्रज्ण जो डार्विन थे चार्लिस डार्विन उन्होंने ये बताया कि इंसान का एक क्रमिक विकास है और बंदर से मानव उत्पन हुआ जो जो अवयव हमें आवश्यक नहीं थी उस उस अवयव को हम छोड़ते गए तो क्या हमें इसको मानना पड़ेगा या यहां पर भी गहराई से देखकर हमें कहीं जाना पड़ेगा मानव का उत्पत्ति अचानक हुआ अधवा हम कर्म के सिध्धांत के जिसकी बात कर रहे थे पिछले एक कड़ी में कुछ कड़ियों में तो वहां पर हमें हर योनी में जन्म लेना पड़ता है हमारे कर्मों के अनुसार हर योनी में जन्म लेना पड़ता है तो पहले मानव योनी क्यों नहीं बना सबसे पहले तीसलाख वर्ष पहले वो प्रानिया क्यों बनी और वो प्रानी उसमें से अधिकांश प्रानी अब क्यों नहीं फिर क्या उनका समय आएगा मानव की संख्या बढ़ते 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 हम तो पहले सोचते थे वो सव करोड़, दो सव करोड़, तीन सव करोड़, चार सव करोड़ अब आबादी विश्व की साथ सव करोड़ पार कर चुका है तो कहां तक जाएगा आम तो तो होगा, एक समय तो आएगा, फिर ये संख्या सूनी की वर जाएगी, फिर वही प्रानी बचेंगे, फिर नए नए प्रानी उत्पन होंगे, जैसे हम साइंट फिक्षन के जो सिनिमा में देखते हैं, विभिन तरह के जानवर जो बाहर दिख नहीं सकते हैं, तो उनक जैसे जाम बवंग, अथवा हमारे सबसे प्रिय, आराध्य, जो हनुमान जी, जो सेना, जो वानर सेना, श्री राम जी को सेतु बनाने में मदद किया, और सीता जी को ढूंडने में मदद किया, उस समय क्या वो लोग इंसानों से बात करते थे, तो क्या सब मिल जुलके रहत आगे वही समय आएगा, आज हम हर जानवर से चिठते हैं, हर चीज से चिठते हैं, गाई को सडक पे छोड़ देंगे, और बंदर बढ़ गया है, इसलिए मारने के अनुमती कोर्ट से ले लेते हैं, तो उस समय की बात देखिए, उन पुरानिक गाधाओं की बात देखिए, वहाँ पर हर एक पक्षी से मानवकारी लेता था, और हर एक जंतु से मानवकारी लेता था, और आरेक के विकास के लिए वो प्रयास करता था, तो आखिर हम पीछे मुड़ के देखें तो कैसे देखें, इनसान के दृष्टिकोन को कैसे देखें, उसके उद्भो को कैसे दे हैं उनके बारे में हम क्या समझें बहुत गहराई युन तक हम जाने की स्थिति में नहीं है आज हमारी पढ़ाई सीमित हो गई है हम यह दिदी डार्विन के डार्विन महोदे के क्रमिक विकास के बारे में पढ़ते हैं तो हम वही तक रह जाते हैं हां हम कहते हैं कि हां मानव बंदर से पैदा हुआ था तो आखिर ये संभव है क्या यदि हम अवचेतन मन को बता दें कि हमें इस अंग के अवश्यक्ता नहीं है आधवा हम क्या कुछ दिन हमारे हाथ या पैर के अवश्यक्ता को महसूस ना करें तो क्या धीरे धीरे ये समाप्त हो जाएगा डार्विन महोदे के किसी भी सिध्धान्त को हम नकार नहीं रहे हैं ना नकार सकते हैं जब तक हम इस बात को सिध्ध नहीं कर सकते हैं या तो हमें ये सिध्ध करना पड़ेगा कि दार्विन महोदय का जो कथन है वही सही है उसका जिकर हमारे यहां भी है और यहां पर भी वही विकासकर्म बताया गया अधवा अपने कर्मों के अनसार एक योनी से दूसरे योनी में तीसरे योनी में चलते चलते प्राणी अंत में तीस लाख वर्ष से 27 लाख वर्ष उनको समय लगा था तब जाके मानव नामक एक प्राणी बैदा हुआ यह मानना पड़ेगा तो यहां हमें एक डिजाइन बनानी पड़ेगी यहां पर सोध का एक प्रारूप बनाना पड़ेगा हमें कैंकि जब तक हम मानव के इतिहास के बारे में नहीं जान सकते हैं मानव के प्रादुर्भाव के बारे में हम एक निश्चित बिंदू पर नहीं पहुंच सकते हैं तब तक हम विश्व के बारे में क्या पढ़ेंगे क्या जानेंगे आखिर इनसान का उद्भाव कैसे हुआ आज हमारा दवड चल रहा है मुझे गाड़ी खरीदना है मुझे घर बनाना है और मुझे बैंक अकाउंट बनाना है मुझे नाम कमाना है उस समय में हम इस चीज को भूल जा रहे हैं आसमान को देखना भूल गए ताराओं को देखना भूल गए बगल वाले को देखना भूल गए समाज के प्रती हमारे योगदान को भूल गए और ठोस सोध जिन गहराईयों को पहुंचने के लिए पास्चात्य जगत तरस रहा है हर एक सोध में अंदर तक जाने का जहां प्रयास करता है वहां हम कहां रह गए इस गरंध से उस गरंध की समिक्षा उस कवी की विसेशता और जोतिश में भी अमक भाव का विचार अमक भाव का विचार तो आखिर हम कहां रुक गये जिद्यासा हमें पैदा होना समाप्त कैसे हो गया और हम स्थानू मनि एक पत्थर के रूप कैसे ले लिए और प्रानियों को जो नहीं दिया भगवान ने जो विसेशता मस्टिश्क में जो हम में दिया है सेरेब्रल कोर्टेक्स जो स्थान होता है वो प्रानियों में होता ही नहीं है और चिंतन का स्थान वही होता है इंसान में नहीं तो हाथी के जो इतना बड़ा सर है उसके मस्टिश्क में छोटा सा अम्श है कि सेरेब्रल कोर्टेक्स इसलिए ज्यादा क्यों पड़ रहा है चलिए हम आगले कड़ी में इस पर और विचार करने की प्रयास करते हैं तब तक के लिए धन्यवाद